सोसल मीडिया पर इन दिनों एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें सोसल मीडिया पर पिता दुआरा आठ वर्षे मासुम पर बेरहमी का ये वीडियो है जो अक्सर वाइरल हो रहा है जिस पर संग्यान में आने के बाद पुलिस दुआरा कड़ा एक्सल लिया गया और बेरहम पिता को गिरफ्तार भी कर लिया गया मामला एक मासुम और उसके पिता से जुड़ा हुआ है सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे इस वीडियो में होमवर्क नहीं करने पर मासुम को उसका पिता आतपाओं बांद कर उल्टा लटका कर पिटाई करतावत दिखाई दे रहा है वहीं मासुम की मा अपने मासुम को बचाने की कोशिश कर रही है और मासुम अपने पिता से गुहार लगाते वे कह रहा है कि उसे उल्टा नहीं लटकाया जाए बलकि मार दिया जाए बाप की इस करतूत का मासूम की मा ने वीडियो बना कर सोसल मीडिया पर वाइरल कर दिया मामला पुलिस के संग्यान में आया और पुलिस ने इस पर कड़ा रुक अक्तियार किया संग्यान में आने के बाद आरोपी पिता को पुलिस ने गिरपतार कर लिया मामला चित्तोडगर जिले के वारा करना कितना गलत है और पुलिस ने जो जिस तरीके का एक्षन लिया वो काबिले तारीफ है देखिए खास रिपोर्ट इंटरनेक पर सोचल मीदिया में एक वीडियो बाईरल हो जिसके अंतर एक आद्मी जो है बच्चे को आच साल का बच्चा था उसको बुरी तरह मात मिद्ध कर रहा था आमा ने कर रहा था। बहुत ही मतलब उसके साथ निवह जलत कर रहा था जिसके बारे में आधरा होने कि इसके बारे में पता लगाने के लिए घटना कहां किये इसके बारे में लगाया जिसमें जावी एसको ने मेरे को बता है कि ये घटना हमारे एरिया किया और ये व्यक्ति प्रजापती है पुष्कर प्रजापती ये अपने आज साल के बच्चे को ऐसा पीत रहा था बुरी तर मल्जीम को तलाश करी गई और वो उसको गिरफतार कर लिया गया है